हेलो गाइस, स्वागत है आप लोगों का फिर से हमारे नए यूट्यूब चैनल डिसिप्लिन ट्रेडर पे। तो गाइस आज मैं आप लोगों को Angel one ऐप से अपना Stop loss order और Target Order दोनों एक साथ कैसे प्लेस करते हैं वो आज मैं आप लोग को लाइव करके बताने वाला हूँ और सिखाने वाला भी हूँ। तो वीडियो काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, वीडियो पे आप लोग को अंत तक बने रहना है। और दूसरी चीज़, अगर आप लोग Angel one ऐप से अभी तक अपना डीमैट अकाउंट ओपन नहीं कराए हैं तो आप जाइए मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वहाँ आपको लिंक मिल जाएगा। लिंक को क्लिक करिए, अकाउंट ओपन करिए और Angel one ऐप से अपना ट्रेडिंग का जर्नी स्टार्ट करिए। ओके, तो अब मैं ये मान करके चलता हूँ कि आप लोग Angel one ऐप से अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा चुके हैं। अब आप लोग यहाँ से ट्रेडिंग करने के लिए बिल्कुल रेडी हैं और आप लोग Stop loss order और Target Order लगाने के लिए भी बिल्कुल रेडी हैं। ओके, तो चलिए बिना किसी देरी के हम ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। ओके, तो गाइस जैसे ही आप लोग अपने ऐप को लॉगिन करेंगे ना, आप लोगों को कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा, जैसे कि आप लोग स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। तो आज जो है हम लोग प्रोसेस इंट्राडे पे समझने वाले हैं। ओके, और यही प्रोसेस आप लोग का ऑप्शंस पे अप्लाई होगा, यही प्रोसेस आप लोग का कमोडिटी फॉरेक्स मार्केट पे अप्लाई होगा। तो आज आप लोग इंट्राडे के लिए ये चीज़ें समझिए, अगले वीडियो पे मैं आप लोग को ऑप्शंस के लिए कमोडिटी फॉरेक्स मार्केट के लिए बना करके वीडियो अपलोड कर दूंगा, आप लोग देखिएगा एंड सीखिएगा। ओके, तो आज के वीडियो पे हम लोग इंट्राडे पे अपना Stop loss order और Target Order लगाना सीखने वाले हैं। तो देखिए, पहले तो आपको एक स्टॉक सर्च करना होगा जिस पे आप लोग ट्रेडिंग करना चाहते हैं। तो ये आपको सिंपल सर्च बार पे जाना है, है ना, और यहाँ पे एक स्टॉक सर्च कर देना है जिस पे आप लोग ट्रेडिंग करना चाहते हैं। तो सिंपल हम इसी को क्लिक करेंगे और हम यहाँ एक स्टॉक सर्च कर देते हैं कैनरा बैंक, है ना। हम कैनरा बैंक पे क्या करना चाहते हैं, ट्रेडिंग करना चाहते हैं और इसी पे हम अपना Stop loss order और Target Order लगाना चाहते हैं। तो हम सिंपल कैनरा बैंक को सर्च कर दिए और ये जो पहले नंबर की कंपनी आएगी ना, इसी को आपको सिंपल क्लिक कर देना है। तो ये हमने इसी को सिंपल क्लिक कर दिया। क्लिक करने के बाद हमको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। नीचे पे आपको बाय और सेल का ऑप्शंस आप लोग को दिखाई दे रहा है। तो इस वीडियो पे हमारा व्यू है गाइस बाइंग के साइड का। हमको ऐसा लग रहा है ये स्टॉक ऊपर जाना चाहती है, इसलिए हम क्या करेंगे, सिंपल ये बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर देंगे। तो ये हमने बाय के ऑप्शंस को क्लिक कर दिया। बाय के ऑप्शंस को क्लिक करने के बाद आपको कुछ इस टाइप का इंटरफेस दिखाई देगा। टॉप पे आपको डिलीवरी, इंट्राडे और पे लेटर का ऑप्शन आप लोग को दिखाई दे रहा होगा। तो यहाँ आपको सिंपल इंट्राडे के ऑप्शंस को सेलेक्ट करना है। यहाँ आपको अपना शेयर्स ऐड कर देना है, आप कितने शेयर्स के साथ या कितने क्वांटिटी के साथ आप ट्रेडिंग करना चाहते हैं। यहाँ आपको मार्केट ऐड कर देना है एंड आपको सिंपल प्लेस बाय ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है, आपको ऑर्डर मार्केट में प्लेस हो जाएगा। तो चलिए हम सारा कुछ स्टेप बाय स्टेप करते हैं। तो यहाँ हमको इंट्राडे सेलेक्ट कर देना है, तो हमने ये इंट्राडे सेलेक्ट कर दिया। यहाँ नंबर ऑफ शेयर्स, आप कितने शेयर्स या कितने क्वांटिटी के साथ ट्रेड करना चाहते हैं। तो अभी हम चीज़ें सीख रहे हैं, इसलिए हम एक शेयर्स या एक क्वांटिटी के साथ ट्रेड करना चाहते हैं। ओके, उसके बाद यहाँ आपको मार्केट सेलेक्ट कर देना है, है ना, एंड आपको सिंपल प्लेस बाय ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। तो चलिए प्लेस बाय ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर दिए, कंफर्म के ऑप्शंस को क्लिक कर दिए। ये आप देख पा रहे हैं आपको ऑर्डर मार्केट पे प्लेस हो चुका है। आप कौन से रेंज पे एंट्री किए हैं? आप जो है एक सौ सोलह रुपये साठ पैसे के रेंज पे एंट्री किए हैं और अभी इसका प्राइस चल रहा है एक सौ सोलह रुपये अंठावन पैसे, एक सौ सोलह रुपये साठ पैसे। इसलिए ना आपको यहाँ प्रॉफिट दिखाई दे रहा है, ना यहाँ आपको लॉस दिखाई दे रहा है। आप एक क्वांटिटी के साथ यहाँ ट्रेड किए हैं, है ना, तो सारा कुछ आपको यहाँ मिल गया। ठीक है, अब देखिए आप कौन सा रेंज पे एंट्री किए हैं, एक सौ सोलह रुपये साठ पैसे के रेंज पे। अब यहां से अगर प्राइस ऊपर जाएगी, है ना, एक सौ सोलह रुपये साठ पैसे के रेंज से प्राइस ऊपर जाएगी तो आपको प्रॉफिट होगा, अनलिमिटेड प्रॉफिट होगा। अब क्या यहां से प्राइस नीचे भी गिर सकता है क्या? हाँ, आपके रेंज से प्राइस नीचे भी गिर सकता है। तो अगर प्राइस नीचे गिरा तो आपको लॉस होगा, बड़ा लॉस हो सकता है। तो इसी बड़े लॉस से बचने के लिए हम क्या करेंगे, अपना stop loss order लगा देंगे। तो हम एक सौ सोलह रुपये साठ पैसे से दो रुपये नीचे अपना stop loss order लगा देंगे, यानी कि करीब करीब हम अपना stop loss order लगा देंगे एक सौ चौदह रुपये के रेंज पे। ठीक है, दो रुपये नीचे हमने अपना stop loss order लगाना है। तो चलिए अब stop loss order कैसे लगाते हैं वो हम सीखते हैं। तो ये जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है ना गाइस, इसी को सिंपल आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ये आप देख पा रहे हैं stop loss order का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, बस इसी ऑप्शन को क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे आपको ट्रिगर प्राइस का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पे आप अपना stop loss order price add कर सकते हैं। तो अभी हमको एक सौ चौदह रुपये के रेंज पे अपना stop loss order लगाना है और यहाँ आपका जो लिमिट प्राइस है वो बाय डिफॉल्ट रहेगा, इसको आपको कुछ भी नहीं करना है, वो सेम रहेगा। ओके, उसके बाद आपको ये लिमिट के ऑप्शंस को सेलेक्ट करना है एंड प्लेस सेल ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। तो सारा कुछ आप देख लिए। अब आपको सिंपल प्लेस सेल ऑर्डर के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है, कंफर्म के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। ये आप देख पा रहे हैं आपका stop loss order प्लेस हो गया है ना। ये ऑर्डर्स पे आपका stop loss order शो कर रहा है और ये पोजीशंस पे आपका प्रॉफिट एंड लॉस शो कर रहा होगा। तो चलिए हम पोजीशंस को देखते हैं। ये आप देख पा रहे हैं आप एंट्री किया है, वहां से आपको कुछ लॉस यहां दिखाई दे रहा है। तो अब हमको टेंशन वाली बात नहीं है क्योंकि हम एक सौ चौदह रुपए के रेंज पे अपना stop loss order लगा दिए हैं। अगर मार्केट बाई चांस नीचे गिर गई तो एक सौ चौदह रुपए के रेंज पे आ जाएगी, हमारा stop loss order हिट हो जाएगा, उसके बाद हम मार्केट से बाहर हो जाएंगे। उसके बाद ये मार्केट कितना भी नीचे क्यों ना गिर जाए, हमको फर्क पड़ने वाला नहीं है। तो ये फायदा है बेसिकली stop loss order लगाने का। ठीक है, अब जैसे कि मैंने कहा कि दो रुपये नीचे गिरेगा तो हमारा stop loss order हिट हो जाएगा, हम मार्केट से बाहर हो जाएंगे। तो क्या हम Target Order भी लगा सकते हैं? अगर मार्केट चार रुपया पांच रुपया ऊपर गया तो हमारा प्रॉफिट बुक हो जाएगा और हम वहां से एग्जिट हो जाएंगे। क्या ऐसा पॉसिबल है? हाँ, ऐसा भी पॉसिबल है। आप अपना Target Order भी लगा सकते हैं। तो वो कैसे लगाते हैं समझते हैं। तो जैसे कि हमने क्या किया, दो रुपये नीचे अपना stop loss order लगा दिया, तो क्या हम यहां से चार रुपये ऊपर अपना Target Order लगा सकते हैं? यानी कि एक सौ सोलह रुपया के रेंज में हमने लेट सपोज एंट्री किया है, तो क्या हम एक सौ रुपए के रेंज पे अपना Target Order लगा सकते हैं? हाँ, आप अपना Target Order लगा सकते हैं। ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। Stop loss order भी डिपेंड करता है आपके ऊपर। आपके मनपसंद प्राइस पे आप अपने Stop loss order लगाएंगे और आप अपने मनपसंद प्राइस पे अपना Target Order लगाएंगे। तो अभी हम चार रुपये ऊपर अपना Target Order लगाना चाहते हैं, तो वो कैसे लगाते हैं सीखते हैं। तो ये जो आपका प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है ना, उसी को आपको सिंपल क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये एग्जिट के ऑप्शन में आ जाना है। एग्जिट के ऑप्शन में आने के बाद यहाँ अपना Target Order लगा देना है। तो हमने कहा था एक सौ बीस रुपए के रेंज पर अपना Target Order लगाना है, तो ये हमने एक सौ बीस ऐड कर दिया। और ध्यान रखिएगा, Target Order लगाने के लिए यहाँ आपको लिमिट ऐड करना बहुत जरूरी है, है ना। एंड आपको सिंपल एग्जिट के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। ये आप देख पा रहे हैं आपका Target Order भी लग गया। अब आपका Target Order कहाँ शो करेगा, आपके ऑर्डर्स पे शो करेगा। ये आप देख पा रहे हैं, ये है आपका Stop loss order और ये है आपका Target Order. एक सौ चौदह के रेंज पे आपका Stop loss order लगा है, एक सौ बीस रुपए के रेंज पे आपका Target Order लगा है। तो इस टाइप से गाइस आप अपने Stop loss order और अपना Target Order लगाएंगे, ठीक है। और आप अपना Stop loss order और Target Order कैंसिल भी कर सकते हैं। कैसे करेंगे, ये आपको सिंपल कैंसिल ऑल के ऑप्शंस को क्लिक करना है, है ना। और ये नीचे पे आपको कैंसिल का ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, बस इसी कैंसिल के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। और ये आप देख पा रहे हैं आपका दोनों Stop loss order कैंसिल हो गया। अब आपको बैक करना है और आपको पोजीशंस पे आ जाना है। ये आप देख पा रहे हैं आपका प्रॉफिट एंड लॉस यहाँ चल रहा है, है ना। अब आपको यहाँ से एग्जिट होना है। आप ये सोच रहे हैं यार मुझे Stop loss order तो नहीं लगाना, नहीं मुझे अपना Target Order लगाना है, मैं उसको कैंसिल कर देता हूं, और आप कैंसिल भी कर दिए। अब आप जो मार्केट पे चल रहा है ना उसी प्राइस पे आप एग्जिट होना चाहते हैं, है ना। तो आपका ये जो प्रॉफिट एंड लॉस चल रहा है ना गाइस, उसी को आपको सिंपल क्लिक करना है। उसके बाद आपको ये एग्जिट के ऑप्शंस पे आ जाना है। उसके बाद आपको ये मार्केट सेलेक्ट कर देना है। यहाँ मार्केट सेलेक्ट करना बहुत जरूरी है, तभी आप यहाँ एग्जिट हो पाएंगे, ठीक है। तो ये मार्केट कर, क्लिक कर दिए एंड आपको एग्जिट के ऑप्शंस को क्लिक कर देना है। ये आप देख पा रहे हैं यहाँ से आप एग्जिट हो चुके हैं और ये जो ओपन पोजीशन शो कर रहा था वो क्लोज पोजीशन शो कर रहा है और यहाँ आपको कुछ लॉस भी हो चुका है, है ना। तो इस टाइप से गाइस आप लोग Angel one ऐप से अपना एंट्री करेंगे, एग्जिट करेंगे, Stop loss order लगाएंगे, Target Order लगाएंगे, उसको कैंसिल करेंगे, ओके। तो मैं इसी टाइप के वीडियोस बनाते रहता हूं और अगर आप लोग इस टाइप के वीडियोस देखते हैं तो हमारे चैनल को आप लोग जरूर सब्सक्राइब करिए, ओके। चलिए guys, bye bye, take care, नए वीडियो पे मिलते हैं जल्दी, तब तक के लिए बाय।